minus 2 upon x minus 4 plus में 10 inverse x plus 2 upon में x plus 4 equal to pi by 4 find the value of x ये question inverse triglometrical functions class 12 mathematics से लिया गया है और other than दिल्ली वाले पार्ट के सेट 1 में 2014 में आ हुआ इस अगर आप मेरे चैनल दमेश गुरू दे पर नहीं है तो red बटन दबा के इसे subscribe कर लें तो इस question को यहां हम करेंगे तो यहां पर हमारे को जो दिया हुआ है 10 inverse x minus 2 upon में x minus 4 plus में 10 inverse x plus 2 upon में x plus 4 equal to pi by 4 तो इसको जो है हम एक बार rewrite करेंगे दुबार से लिख लेंगे और फिर जो है इसमें जो है हम 10 inverse a plus 10 inverse b वाला जो formula है वो apply करके इसको simplify करेंगे और फिक quadratic equation या किसी भी तरीके से जिस तरह के भी इसमें relation बनते हैं उस तरीके से इसको फिर आगे solve कर लेंगे तो यहां पर देखें जो यह है हमारे पास यह 10 inverse जो हमने 1 लिखा है pi by 4 की तरह क्योंकि 10 inverse 1 जो है उसकी value pi by 4 होती है क्योंकि 10 pi by 4 पे जो है इसकी value 10 की 5 by 4 पे value 1 होती है तो 10 inverse 1 जो है वो pi by 4 होगा तो अब हमने क्या करना है कि इसमें जो आपके पास जो लेफ्ट साइड में था 10 inverse x-2 upon x-4 उसको तो बहीं रहने देंगे और 10 inverse x-2 upon x-4 को जो है राइट साइड में ले आएंगे और यहाँ पर 10 inverse a-10 inverse b वाला फार्मूला एप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा 10 inverse a-b यान पर a जो है वो 1 है और b जो है x-2 upon x-4 और नीचा आजाएगा 1 प्लस a into b a into b का मतलब 1 into में x-2 upon x-4 तो यह आपके पास आगया अब हमने क्या करना है कि x-4 यह हमने lcm लेके करना है अब यहाँ जो फार्मूला हमने अप्लाई किया था वो मैं बता रहा हूँ यह है 10 inverse a-10 inverse b जो कि 10 inverse इस तरह से a-b upon में 1 प्लस a into b आ जाएगा तो यह जो है हमने इस step में इसकी मदद से इसको किया है अब x प्लस 4 को जो है lcm लेंगे उपर numerator में भी और denominator में भी तो इसमें जो है x प्लस 4 यहाँ पर आएगा और यह हो गया x प्लस 4 और minus x minus 2 तो यह हमारे पास आ जाता है तो यह लिया तो अब देखिए x प्लस 4 से x प्लस 4 कैंसिल हो जाता है और यहाँ उपर x प्लस का x माइनस का x कैंसिल हो गए तो यह बचा 4 माइनस 2 यानिके 2 तो 2 जो है इधर बचता है और नीचे जो x प्लस 4 है और इधर जो denominator में x x जो है 2x हो गए और 4 प्लस 2 6 हो गए तो 2x plus 6 upon में x plus 4 जो है हमारे पास आ जाएगा तो ये लिख देने के बाद अब आप देख रहे होंगे कि x plus 4 को x plus 4 से cancel किया जा सकता है और जो नीचे denominator में 2x plus 6 है उसमें से 2 common ले लेंगे तो उपर वाले 2 से वो cancel हो जाएगा तो इस तरह से हम इसको यहाँ पर करके दिखा रहे है तो ये जो है आप इस तरह से लिख देंगे तो आपके पास देखिए ये 2 जो है इससे 2 cancel हो जाता है x plus 4 से x plus 4 cancel हो जाता है तो हमारे पास बचा 10 inverse 1 upon में x plus 3 तो अब ये इस तरह से हमारे पास में आ गया है तो आप देखिए ये हमारे पास आ जाने के बाद आप आपने क्या करना है कि दोनों sides को compare करना है दोनों में 10 inverse जो है उसकी values जो है वो equal हो जाएगी तो ये जो है x minus 2 upon में x minus 4 जो है वो 1 upon में x plus 3 के equal हो जाएगा तो इस तरह से हम इसको लिख देंगे और फिर cross multiply करेंगे तो x plus 3 को x minus 2 से multiply करेंगे और x minus 4 को 1 से multiply करेंगे तो ये change हो जाएगा अब x minus 2 में x plus 3 equal to x minus 4 अब x को जो है x से multiply करेंगे x square और minus 2 से करेंगे x को तो minus के 2x और x को 3 से करेंगे 3x तो minus 2x 3x x हो जाएगा और जो है minus 2 को 3 से करेंगे तो minus के 6 आजाएगे तो अब देखिए x से x cancel हो गया तो x square minus 6 minus 4 आगया जो कि x square is equal to 2 तो x की value plus minus के square root of 2 आती है यानिके x की value एक तो plus का 2 हुआ और एक minus का 2 हुआ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो मेरे चाएगे वीडियो के like कीजिए की आले, है जो क news के भीडियो के और हम देखि की वीडियो के तो कीएगे रिचित अगर